जय हिंद प्यारे किसान भाइयों, प्यारे छात्रों, आज हम इस विषय पर चर्चा करेंगे कि अगर किसान भाई खेती के साथ साथ पशुपालन करता है तो उससे खेती से पशु को क्या लाभ होगा और पशुओं से खेती को क्या लाभ है। क्योंकि जो हमारी एक पारंपरिक परंपरागत खेती थी जिसमें खेती और पशुपालन ये लगभग गांव के सभी किसान ऐसा करते थे, उनको पशु से भी लाभ होता था और पशुओं से खेती को भी लाभ होता था। और खेती का जो बाई प्रोडक्ट निकलता है, जो उप उपजात निकलता है, उसमें चाहे वो भूसा हो, पुआल हो, बरसीम हो या गन्ने का अगोला हो, उस सबको पशुओं के चारे के रूप में उपयोग करते थे। और पशु फिर उस चारे को खाकर पचाकर दूध भी देता था और दूध के साथ साथ वो उस जो भी यहाँ का खेत का बाई प्रोडक्ट है, जो आज देखते हैं कि जैसे दिल्ली, हरियाणा यहाँ के किसान उसको जला देते हैं और जला करके किससे कितना ज़्यादा उससे वायु प्रदूषण होता है, गवर्नमेंट के लिए भी बहुत बड़ा चैलेंज है। लेकिन अगर हम उस बाई प्रोडक्ट को, जो आपका पुआल है या भूसा है, अगर हम उसको चारे के रूप में पशुओं को खिला दें तो उससे गोबर होगा और उस गोबर को अगर हम अपने खेत में डालते हैं तो उससे हमारी खेत की उर्वरा शक्ति बढ़ेगी और ज़्यादा से ज़्यादा उत्पादन होगा। जो आज एक कार्बनिक खेती की बात होती है कि कार्बनिक खेती पहले के समय में कार्बनिक खेती ही होता था, सारे किसान अपने घर पे जो खाद तैयार करते थे वही अपने खेतों में उपयोग करते थे और उसका बड़ा उनको खेत का भी लाभ होता था। सारे लोग उस अनाज को खाते थे, स्वस्थ भी रहते थे, सौ साल की ज़िंदगी भी जीते थे। लेकिन आज के समय में किसान पशुपालन को छोड़ दिया, केवल खेती करने लगा और खेती में रासायनिक खेती करने लगा। इससे खेत की उर्वरा शक्ति धीरे धीरे घटती चली जा रही है, उत्पादन करने की क्षमता घटती चली जा रही है और ऐसे में पूर्णतया खेती जो है वो रासायनिक होती चली गई है। तो आज इसी विषय पे हम चर्चा करने के लिए आप सभी के समक्ष लाइव हुआ हूँ। मैं jilajeet dubey और आज हमारे साथ में किसान भाई खड़े हैं। आज आपको ये बताएंगे अनवरत ये हमेशा से खेती और पशुपालन का एक बड़ा अच्छा तारतम्य लेकर चले हैं और इससे खेती को भी अच्छा लाभ हुआ है और पशुपालन से भी अच्छा लाभ होता है। तो आज इन्हीं के मुखार बिंदुओं से हम सुनते हैं कि खेती में क्या पशुपालन का लाभ है। तो आज आपसे जानेंगे कि खेती और पशुपालन में क्या दोनों से एक दूसरे को क्या लाभ हो सकता है। बताइए।
खेती और पशुपालन में खेती और पशुपालन एक जुड़ा हुआ है, है ना। खेती से पशुपालन का व्यवस्था बनता है और पशुपालन पशुपालन से खेती का व्यवस्था बनता है। ये से दोनों जुड़ा है और परंपरा से जुड़ा है। और ओकरे बाद में खेत और जानवर से बहुत बड़ा लाभ है। उसे उसका दूध बेच लेते हैं, उसको का बोलते उसके बच्चा पैदा होते हैं उसको बेच लेते हैं। बहुत बड़ा जानवर और खेती एक में जुड़ा है। ऐसे जानवर खेती से बहुत बड़ा लाभ है। और अब, अब ये सब जितना जने हैं सब पशुपालन छोड़ दिए हैं, सबके पैदावार कम हो गई और एकदम से बंद हो जा रहा है, खेत खराब हो जा रहा है। यह कारण से जानवर रखना ज़रूरी है। हाँ।
चलिए, बहुत अच्छी जानकारी कि देखिए कि आप लोग पशुपालन को छोड़ते चले जा रहे हैं और पशुपालन छोड़ रहे हैं तो आज हाहाकार पूरे प्रदेश में मचा है कि छुट्टा जानवर घूम रहे हैं, तो कहीं और से थोड़ी ना है, हमारे आपके ही हैं, उसी से ही सबसे ज़्यादा प्रभाव आज दिख रहा है। और जो हमारी खेत की उर्वरा शक्ति है वो बिल्कुल घटती चली जा रही है और खेत का उत्पादन करने की क्षमता बिल्कुल कम होती जा रही है। और पशुपालन में भी अब बहुत कम समय में, बहुत कम लागत में भी इसको पशुपालन को आसानी से प्रारंभ किया जा सकता है, क्योंकि आज के समय में जो एक आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन कृत्रिम गर्भाधान की व्यवस्था की जा की गई है और इसके माध्यम से बहुत ही आप कह सकते हैं कि आसानी से अपने पशुओं के नस्ल को आप चेंज कर सकते हैं। तो आज हम जानते हैं कि इनके पास कौन-कौन सी नस्ल की गायें हैं और भैंसें हैं। आपके पास कितनी गायें हैं और कितनी भैंसें हैं और गायें किस नस्ल की हैं और लगभग वो एक ब्यात में कितना दूध देती होंगी और उन गायों से कितना लाभ होता है।
हमारे पास कम से कम आठ दस भैंस हैं और सात आठ ठो गाय हैं। एक एक गाय बीस बीस लीटर दूध देती हैं, कोई पंद्रह लीटर दूध देती हैं, भैंस चौदह पंद्रह लीटर दूध देती हैं, गाय बीस बीस पच्चीस पच्चीस लीटर दूध देती हैं। इससे जानवर से बहुत बड़ा लाभ हमको मिलता है। हैं, उनसे बच्चे पैदा होते हैं, उनसे साल दो साल में बढ़िया एक एक जानवर पचास पचास हज़ार के पैदा हो जाते हैं। इसे जानवर से बहुत बड़ा लाभ है। और खेती में जो पैदा होता है, घास भूसा सब जानवर खाते हैं। खेत में बरसीम बोया जाता है, गोबर छोड़ के खूब पैदा होता है। इस कारण से जानवर और खेती एक जुड़ा हुआ है।
अगर एक गाय अपनी पूरी ब्यात में लगभग पूरे ब्यात में लगभग एक किसान भाई को अगर जर्सी नस्ल की गाय है या फिजिशियन नस्ल की गाय है तो लगभग कितना लाभ दे सकती है?
एक गाय कम से कम एक लाख रुपया एक बेंत में दे सकती है।
देखिए किसान भाई, आप देख रहे हैं कि आप लोग जो कह रहे हैं बेरोजगारी का दौर है, कहीं पर जॉब नहीं है, कहीं पर नौकरी नहीं है। एक गाय एक अपने ब्यात में 1 लाख रुपए का वो लाभ दे सकती है। उसके बाद जो उसका बछड़ा आप बेच लें, उससे जो गोबर आप अपने खेतों में उपयोग कर लें, वो अलग चीज़ है, लेकिन इतना लाभ ये आपके खेत से है। आप क्या सबसे ज़्यादा पसंद करेंगे रखना, गाय या भैंस?
है, सबसे ज़्यादा पसंद इस समय तो ज़्यादा गाय में लाभ है और गाय से कम लाभ नहीं है भैंसी में। गाय बिकती कम है, भैंस के बच्चा और गाय भैंस सब बिक जाती है। यह कारण से बछवा गाय जितना छोड़ा जाता है, ऐसे सब बेरोजगार हो जाते हैं गाय भैंस। यह कारण से इस ज़्यादा सबसे ज़्यादा लाभ भैंसी में है।
और जो इनका बछवा छोड़ दिन जाता है, यह कारण से गाय से परेशान है मनी।
देखिए, गाय जिसे अब गाय अगर पालना है तो उसमें जो उसका बछड़ा होगा, क्योंकि बछड़े का यूज़ पहले खेती में होता था, अब खेती में सब ट्रैक्टर का युग हो गया, सब पूरा काम ट्रैक्टर से हो रहा है। तो अब बछड़े की बेरोजगारी, भाई अगर किसी भी चीज़ का अगर उसका उपयोग नहीं किया गया तो फिर वो छुट्टा छोड़ छोड़ना मजबूरी है, क्योंकि जैसे दूध देना जानवर बंद किया, कौन इतना महंगा चारा, इतना महंगा दाना है, कौन उसको खिला पाएगा, इसलिए उसको तुरंत छुट्टा छोड़ देते हैं। लेकिन अगर उसको अभी भी खेती में यूज किया जा सकता है, कुछ सीमित मात्रा में उससे खेती की जा सकती है, उसका उपयोग भी किया जा सकता है। लेकिन भैंस में क्या होता है, भैंस का अगर चाहे वो पड़िया है या पड़वा है, दोनों आप बेच सकते हैं और उससे अच्छा लाभ हो सकता है। अगर ये देखा जाए कि दोनों में रोगों का खतरा किसमें रहता है, गाय में ज़्यादा है या भैंस में?
सबसे ज़्यादा खतरा गाय में है, भैंस में कम रोग है।
और गाय गाय में रोग ज़्यादा लगते हैं क्योंकि ये विदेशी नस्ल की गाय हैं, यहाँ के क्लाइमेटिक कंडीशंस उनको नहीं मिल पाते हैं, तो इसलिए उनमें रोगों का खतरा भी थोड़ा सा ज़्यादा होता है। लेकिन उनकी अपेक्षा अगर देखें तो भैंस, भैंसों में रोग प्रतिरोधक क्षमता ज़्यादा होती है और इसलिए भैंस किसान ज़्यादा रखना चाह भी रहे कि गाय का क्या है कि गाय में दूध उत्पादन ज़्यादा है और इस दूध का क्या-क्या प्रोडक्ट बन सकता है और क्या-क्या आप इसकी दूध की उपयोगिता क्या-क्या बता सकते हैं आप?
दूध के उपयोग तो बहुत कुछ बनता है, एकर पनीर बने, एकर और सब्ज़ी बने और दही बने, एकर तो बहुत बहुत आइटम, इसका मिठाई भी बनता है। हर कारण सब में दूध लगता है, कोई बाकी नहीं जिसमें दूध न पड़े।
देखिए, दूध को इसीलिए हम संपूर्ण आहार कहते हैं कि दूध एक ऐसा पदार्थ है, देखते हैं छः महीने तक बच्चा केवल दूध पीकर ही ज़िंदा रहता है। तो दूध में fat, carbohydrate, protein, vitamin, minerals सब कुछ पर्याप्त मात्रा में होता है। तो इसलिए दूध तो हर व्यक्ति को आवश्यक है। भाई बिना दूध के तो कोई कह सकते हैं कि अगर बच्चे से कहें और बड़े हों में कोई ऐसा तो होगा नहीं जो दूध का उपयोग ना किया हो, सब करते हैं। तो इसलिए दूध हमारे लिए बहुत ही एक महत्वपूर्ण आहार है, हर व्यक्ति के लिए है। जब किसी चीज़ की मांग बढ़ती है, उसकी पूर्ति नहीं हो पाती है, तो उसमें होता क्या है कि डुप्लीकेसी बहुत ज़्यादा होने लगती है। दूध में जैसे पानी मिलाया जाने लगता है और दूध की जब खपत भाई अब उतना है नहीं, तो इसलिए उसमें डुप्लीकेसी बहुत ज़्यादा होने लगती है। तो अगर दूध का व्यवसाय किया जाएगा तो उससे बहुत ही ज़्यादा लाभ प्यारे किसान भाइयों को हो सकता है और ये ज़्यादा से ज़्यादा इसका मुनाफा कमा सकते हैं। तो ये लगभग कितना दिन से आप ये व्यवसाय पशुपालन और खेती का व्यवसाय कितने दिन से लगभग आप कर रहे हैं?
हम कम से कम पचास साल हो गए हमको कर, पैंसठ साल उम्र हो गई, उसमें कम से कम बारह तेरह साल लड़कपन चला गया कि पचास साल से दूध के व्यवसाय कर रहे हैं। इसी से हमारे सब लड़के पढ़े लिखे हुए हैं, सब बात हमारा पूरा खर्चा आज तक दूध ही से चला है, न कोई नौकरी कर रहा न कोई कुछ कर रहा।
आज की अगर हम पाँच साल पहले की बात करें तो लगभग एक महीने में आपकी लगभग कितनी इनकम दूध से हो जाती होगी?
कम से कम आज के दस साल पहले एक लाख रुपया महीना से कम इनकम नहीं होता था।
देख रहे हैं दस लाख रुपए, बताइए दस एक लाख रुपए साल का हो गया बारह लाख रुपए, जिससे केवल दूध से और उसके साथ जो आप पशु बेच रहे हैं या आप जो गोबर उसका एक अलग है, तो एक आप छोटे स्तर पर ही व्यवसाय कर सकते हैं। और अच्छा, कैसे छोटे स्तर पर एक अगर कोई नया पशुपालक पशुपालन करना चाहते हैं तो उसके लिए आप क्या सलाह देंगे, किस तरीके से कर सकता है?
अरे छोटे से बहुत कम पूंजी हो तो एक जानवर पालो और उसी से साल दो साल में बहुत बड़ा पूंजी बन जाएगा। उसी से कितनों जानवर बन जाएँगे, कितनों पशुपालक जितना मन का है उतना चाहे के बिना पूंजी के बन जाएगी। एक बैग पूंजी लगाना तो होए तो लागे, ना होए तो कहाँ लागे। तो ऐसे नहीं तो थोड़ा सा पूंजी स्टार्ट करो और उनके बच्चा से साल दो साल में मैं पूंजी तैयार हो जाएगी। हाँ,
इस तरीके से एक छोटे पूंजी को आप लगा करके और उससे जैसे मैंने अभी आपको बताया कि आज आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन का ज़माना, कृत्रिम गर्भाधान का ज़माना है, जिस नस्ल का आप चाहेंगे उस नस्ल का आप पशु प्राप्त कर सकते हैं और छोटे ही व्यवसाय में आप कर सकते हैं। यहाँ पर चारे के लिए आप क्या-क्या प्रबंध करते हैं?
यहाँ पर चारे के हम सब पायनियर चरी ज़्यादा बोते हैं, इधर बरसीम बोते हैं, उधर गेहूँ का भूसा खोआ अपने यहाँ हो जाता है, हमको खरीदना भी कम पड़ता है। खेती ज़्यादा है, इस कारण से सब काम खेती और जानवर एक में जुड़ा है, इससे दोनों का काम बराबर उसी से होता है। है ना? आपका हो जो
अच्छा, ये दाने के रूप में आप अपने पशुओं को क्या-क्या देते हैं कि जिससे कौन सा दाना अच्छा रहता है, जिससे दूध भी अच्छा रहेगा और पशुओं का स्वास्थ्य भी अच्छा रहेगा?
दाना में सबसे अच्छा तो पशु के ये पशु आहार चोकरा और उसके बाद में ये ज़्यादातर पालिश, ये दोनों आधा आधा दिया जाए तो दोनों स्वास्थ्य भी सही रहे, दूध बढ़िया दे।
देखिए, जैसे आप जो चावल का जो अब जब धान की मिलिंग होती है उससे जो चोकर निकलता है वो, और जो पशु आहार मार्केट में आता है या पशु आहार या आप कह सकते हैं गेहूं का छिलका है, इस सबको या दाल का छिलका है, चोकर जितना भी है, इस सबको आपस में मिक्स करके इसके साथ साथ सरसों की खली है, इस सबको आपस में निश्चित अनुपात में अगर पशुओं को दिया जाए तो इससे दूध भी अच्छा रहेगा और अच्छे अनुपात में इससे लाभ भी होगा और एक अच्छा इससे मुनाफा भी हो सकता है।
हम्म, हम्म।
आप अभी जिस खेत में देख रहे हैं, जिसमें हम वीडियो शूट कर रहे हैं, इसमें बहुत कम मात्रा में कह सकते हैं कि फर्टिलाइज़र्स का उपयोग होता है। इसमें ज़्यादा ज़्यादा इसमें तो तंबाकू लगाने से पहले इसमें गोबर का खाद प्रयोग किया गया है। आइए हम जानते हैं कि कब कब ये कितने साल में अपने गोबर, अपने खेत में गोबर का खाद का प्रयोग करते हैं। आप कितने साल में, कितने साल में चक्र अपना करके और गोबर का उपयोग करते हैं?
हम एक साल तम्बाकू बैठाते हैं, उसके बाद उसमें गन्ना बो देते हैं, गन्ना लाइन पेड़ी कटता है दो साल, तीसरे साल फिर उसमें गेहूँ बोते हैं, गेहूँ बोने के बाद में धान बैठाते हैं, फिर उसके बाद में तम्बाकू बैठाते हैं, फिर उसमें गोबर पड़ता है। चक्रवृद्धि काम हम कर, करते हैं।
देखिए, जैसा कि आज के एक साइंटिफिक कल्टीवेशन में फसल चक्र का बहुत ही महत्वपूर्ण योगदान है कि कैसे चक्र अपना करके, जैसा अभी आप लोगों ने सुना, देखिए कि कहते हैं कि कहीं जानकारी से ज़्यादा जो लोगों का एक एक्सपीरियंस अनुभव है वो बहुत ज़्यादा काम करता है। देखिए, पहले तंबाकू तंबाकू से लिया गया, तंबाकू में क्या हुआ कि ज़्यादा उर्वरक प्रयोग किया गया, इससे फिर गन्ने की खेती कर ली गई, गन्ने में उसके अनुपात में बहुत कम मात्रा में उर्वरक डाले, लाइन और पेड़ी दो साल उसमें गन्ना हो गया, उसके बाद गेहूं की खेती की गई और गेहूं के बाद फिर उसमें धान का खेती, धान कटाई के बाद फिर इसमें गोबर की खाद डाली जाती है। मतलब तीन साल में एक बार इसमें खेत में गोबर ज़रूर प्रयोग किया जाता है। अभी धान की खेती लगभग अभी इसके तंबाकू के पहले इसमें धान लगा था, तो उसमें आपने कितना मात्रा में उर्वरक डाला था और क्या आपका जो पहले से गोबर पड़ा था उसका उससे उत्पादन हो गया था कि आपको ज़्यादा उर्वरक डालना पड़ा?
नहीं नहीं, हमको ज़्यादा उर्वरक नहीं, हमने दस किलो बीघा डाई छोड़ा है और बीस किलो बीघा यूरिया। इसी में हमको कम से कम छः और सात कुंटल बीघा धान पैदा कर लिया। यही हमारा भर्ती है। इसमें
देख रहे हैं कि कितना कम फर्टिलाइजर्स में, कितना कम उर्वरक में, जैसे आप देख रहे हैं कि डीएपी साढ़े बारह सौ रुपये बोरे है और लगभग साढ़े चार सौ रुपये बोरा आपका यूरिया पड़ता है। अब एक बार अगर एक तीन साल में एक बार गोबर डाला गया, उसमें अन्य फसल आ, आ, आपने लिया, उसमें बहुत कम मात्रा में फर्टिला डीएपी और यूरिया का प्रयोग किया गया, तो एक कार्बनिक एक अगर आप कार्बनिक कर सकते हैं, लेकिन आप एकीकृत खेती तो कर सकते हैं कि इसमें थोड़ा सा फर्टिलाइज़र का भी उपयोग करें और थोड़ा सा कार्बनिक खादों का भी उपयोग करें। अच्छा, आप गेहूं की खेत में गेहूं किस विधि से बोते हैं और गेहूं में कौन कौन सा आप उर्वरक डाले हैं?
गेहूँ हमने मशीन से बोते हैं, गेहूँ बो वाली मशीन से। उसके बाद में थोड़ा डाई और यूरिया छोड़ करके बो देते हैं। उसके बाद में फिर दस किलो बीघा यूरिया लगा देते हैं। तो दस किलो बीघा डाई, दस और बीस किलो बीघा यूरिया, इसी इस इतने हमने खेती में पूंजी लगाते हैं और बढ़िया गेहूँ समय से पैदा हो होता है।
देखिए, अभी मैंने बताया कि जैसे साइंटिफिक में सीड ड्रिल के द्वारा बुआई करते हैं, सीड ड्रिल से बुआई करते हैं जिसमें खाद और उर्वरक दोनों एक साथ में एक समय में अच्छे एक निश्चित अनुपात में पड़ जाता है, अच्छा इसका लाभ भी होता है। और उसी के साथ साथ एक पहली सिंचाई 20 से 22 दिन में करने के बाद पहली सिंचाई के उपरांत ही उसमें यूरिया का प्रयोग कर देते हैं, जिससे एक अच्छा उत्पादन भी हो जाता है, एक अच्छा लाभ भी हो जाता है। तो इस तरीके से आप किसान भाइयों को अपने द्वारा क्या संदेश देना चाहेंगे?
हम किसान भाइयों को ये गेहूँ में कम से कम बीस से पच्चीस दिन पर सिंचाई ज़रूरी है। उसके बाद में एक सिंचाई और करना, जैसे सिंचाई करें उसको यूरिया का बराबर दस किलो बारह किलो बीघा यूरिया दिन करें, ऐसे बढ़िया गेहूँ पैदा हो जाएगा। हाँ दस से बीस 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 से पच्चीस दिन से फाजिल नहीं।
अच्छा, पशुपालन के लिए आप अपने अ, किसान साथियों को क्या सलाह देंगे कि क्या किस तरीके से वो पशुपालन करें कि जिससे उनको अच्छा लाभ हो सके?
पशुपालन के जिसके पास जैसा पूंजी है उसी के हिसाब वो करें, पूंजी नहीं है तो थोड़ा सा पूंजी लगावें और ढेर काम होए, और जेकरे लगे ढेर पूंजी है ते पशुपालन बढ़िया कर सकत है अपने खेते में, बरसीम बोए, चरी बोए, इस कारण से पशुपालन के बढ़िया काम होए। और जब वो हाँ जब पशुपालन थोड़ा ही पूंजी में हो जाना है तो ढेर लगाने से क्या ज़रूरी है। ये
जब देखिए, जब थोड़े पूंजी में ही शुरू करें, ये नहीं पहले आप किसी बिजनेस को सोच करना है तो कौन सा नस्ल रखना है, और व्यवसाय में एक बहुत बड़ी चीज़ होता है मार्केटिंग, बाजारीकरण, कि आप बाज़ार पहले देखें, और ख़ासकर तो Ayodhya के जो भी नज़दीक किसान हैं, तो जो Ayodhya के जो भी नज़दीक किसान हैं वो आसानी से आ, आप देख रहे हैं कि बहुत ज़्यादा डिमांड है, बहुत ज़्यादा इसका मांग है और अच्छे लेवल पर वो खेती कर सकते हैं और अच्छा उसका लाभ है। तो आप लोगों ने सुना कि कितना अच्छे तरीके से खेती करके और अच्छा लाभ कमा रहे हैं और अच्छा पूंजी भी इकट्ठा की और कैसे खेती को एक व्यावसायिक तौर पर अच्छा बनाया जा सकता है। बहुत बहुत धन्यवाद।